देश भर में आज दशहरे की धूम है। विजयादशमी के दिन सबसे बड़ा आकर्षण होता है शाम को होने वाला Ravan Dahan का कार्यक्रम। और देश भर के साथ साथ मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal में भी इसकी तैयारियाँ जोर शोर से चल रही है। Bhopal के टीटी नगर स्टेडियम के पास इस वक्त हम मौजूद है। यहाँ पर अगर आप देखें तो कोरोना का काल है, तो Ravan Dahan के साथ ही एक सामाजिक संदेश देने की कोशिश की गई है। जो रावण का पुतला यहाँ पे है, करीब इक्यावन फीट की उसकी हाइट है और उसके चेहरे पे अगर आप देखें गौर से तो मास्क लगा हुआ दिख जाएगा। ये संदेश है कि मास्क सभी को पहनना है, कोरोना अभी गया नहीं है, हालाँकि उसकी लहर जरूर कमजोर पड़ी है, लेकिन लोग लापरवाह ना हो, इसलिए Ravan Dahan के साथ-साथ समाज को संदेश देने की कोशिश की गई है। जो ढाल रावण ने अपने हाथों में ली हुई है, उस ढाल पर भी संदेश लिखा है कि वैक्सीन लगाना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये Bhopal के उन दशहरा उत्सव समितियों में से है जो करीब बासठ साल पुरानी हो चुकी है और सबसे पहला Ravan Dahan यहीं पर होता है, जिसके बाद शहर के अलग-अलग हिस्सों में Ravan Dahan के कार्यक्रम किए जाते हैं। जो अध्यक्ष समिति के वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस बार खास है, क्योंकि नई चुनौतियां हैं, कोरोना काल भी पूरा रहा और उसके साथ नई गाइडलाइंस हैं दशहरा मनाने की, तो किस तरीके की तैयारियां यहाँ पर हैं?
जी, हमारा ये जो दशहरा टीटी नगर दशहरा मैदान है, इसमें लगभग बासठ वर्ष पुराना ये दशहरा हम यहाँ मनाते आ रहे हैं, विजयदशमी समारोह। और चूँकि पिछले दो साल से कोरोना का काल चल रहा है, सब जगह कोरोना फैला हुआ है, और इस बार भी हमें गवर्नमेंट की तरफ से एक संदेश दिया गया है कि आप कोरोना की गाइडलाइन का पालन करते हुए विजयदशमी समारोह मनाएंगे। तो हमने उस पूरी गाइडलाइन का फॉलो करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल रखा है। कुर्सियाँ भी बहुत दूर दूर से लगाई गई हैं, जिससे कि लोग बाग एक दूसरे से दूरी बना के बैठें। और यहाँ पर रावण जो बनाया गया उसमें भी हमने ये संदेश देने की कोशिश करी है, उसको मास्क पहनाया है, उसकी ढाल पे वैक्सीन लगाना ज़रूरी है ये भी लिखा है। और जगह-जगह हमारे कटआउट और बैनर्स भी अभी हाल पूरे मैदान में हम यहाँ लगाएंगे, जिसमें ये संदेश लिखा होएगा कि दूरी बना के रखें और वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं और मास्क ज़रूर पहनें।
कुल क्षमता इस मैदान की कितनी है आमतौर पर, क्योंकि अब ये माना जा रहा है कि पहले जितने लोग आते थे अब उतने लोग तो नहीं आ पाएंगे, लोगों के मन में भी शंका रहेगी बाहर भीड़ में जाने की, तो कुल क्षमता कितनी और कितने लोगों को आज यहाँ आने की इजाजत है?
वैसे तो यहाँ पर क्षमता दो से पाँच हज़ार लोग आराम से यहाँ पे समाहित हो जाते हैं, पर चूंकि हमने लोगों को यहाँ पर आ, कम लोगों को यहाँ पे संदेश दिया है कि जिससे कि यहाँ ज़्यादा भीड़ भाड़ ना हो और कोई अव्यवस्था ना हो, और जितने भी लोग आएंगे वो यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठ सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं तैयारियां पूरी हैं, क्योंकि कोरोना का काल है तो जाहिर सी बात है कि उसका भी ध्यान रखना है। और नई गाइडलाइंस के तहत Bhopal में क्योंकि इस बार Ravan Dahan होने जा रहा है तो समाज को संदेश देने की खातिर रावण को भी मास्क पहनाया गया है, लेकिन इसके साथ ही कोरोना गाइडलाइंस का भी पूरी तरीके से पालन किया गया है इस बार के Ravan Dahan में। रवीश पाल सिंह, Bhopal, Aaj Tak.